इस वीडियो में हम जानेंगे कि निक्षय पोर्टल पर Adherence Register रिपोर्ट को कैसे देखा जा सकता है। सबसे पहले आपको संबंधित यूजर नेम और पासवर्ड का उपयोग करके निक्षय रिपोर्ट पोर्टल में लॉगिन करना है। इस पेज पर लेफ्ट पैन पर मौजूद पेशेंट वाइज लिस्ट पर क्लिक करें। यहाँ आपको Adherence Register का विकल्प दिखाई देगा। एक पेज दिखाई देगा जिसमें कुछ ड्रॉप डाउन दिए होंगे। जब आप यहाँ वैल्यूज दर्ज करते हैं तो आपको वांछित रिपोर्ट मिल जाएगी। स्टेट के लिए ड्रॉप डाउन पर क्लिक करें और अपनी पसंद के राज्य का चयन करें। अभी के लिए हम कर्नाटक का चयन करेंगे। अगले चरण में आपको डिस्ट्रिक्ट का चयन करना है। टीबी यूनिट के लिए ड्रॉप डाउन में आप या तो किसी एक यूनिट का चयन कर सकते हैं या ऑल टीबी यूनिट का विकल्प चुन सकते हैं। अगले ड्रॉप डाउन में आप अपनी पसंद की डेट का चयन कर सकते हैं। यहाँ तीन विकल्प दिए गए हैं, एनरोलमेंट डेट, नोटिफिकेशन डेट और ट्रीटमेंट स्टार्ट डेट। फिर आपको डेट सेट करनी होगी कि आप कब से कब तक का रिकॉर्ड चाहते हैं। आइए अभी के लिए दिनांक 1 जनवरी 2020 से दिनांक 31 मार्च 2020 तक सेट करते हैं। अगले चरण में आपको ये चुनना है कि आप रिकॉर्ड कैसे देखना चाहते हैं। यहाँ रेडियो बटन के साथ दो विकल्प दिए गए हैं, करंट फैसिलिटी और डायग्नोजिंग फैसिलिटी। अब अपनी वरीयता के अनुसार हेल्थ फैसिलिटी सेक्टर टाइप का चयन करें, सभी, सार्वजनिक या निजी। एज के लिए ड्रॉप डाउन में तीन विकल्प दिए गए हैं, सभी, 15 वर्ष से कम और 15 वर्ष या 15 वर्ष से अधिक। टाइप ऑफ केस के लिए ड्रॉप डाउन में तीन विकल्प दिए गए हैं। ये विकल्प हैं ऑल, डीएसटीबी और डीआरटीबी। अगले ड्रॉप डाउन में आप रोगी के जेंडर का चयन कर सकते हैं, सभी, पुरुष, महिला, ट्रांसजेंडर। साइट ऑफ डिजीज के लिए ड्रॉप डाउन में चार विकल्प हैं। ये विकल्प हैं ऑल, पल्मोनरी, एक्स्ट्रा पल्मोनरी और अदर्स।
सबसे नीचे दो बटन दिए गए हैं। फील्ड्स को क्लियर करने के लिए क्लियर फिल्टर बटन पर क्लिक करें। फाइल जनरेट करने के लिए जनरेट एक्सेल बटन पर क्लिक करें। आपके सिस्टम में एक एक्सेल फाइल डाउनलोड हो जाएगी। इसी के साथ Adherence Register को देखने की प्रक्रिया पूरी होती है।